हम आशधा कुछक्षाण धीगरी संख्या ग्याद किजी तो धीगरी संख्याओं में या देर्क खिए सबुनर वर्ट संख्या क्या होगी जवेना देख्याओ और 20 के लिए इसके बीच में कौन को इसन के है? पूर्ट इसन के जर बताओ. जी, 121, 144, 144 और 169 और 196 और 225 और 256 इन में से एक भी नहीं. इन दो संख्याओं के बीचे पूर्णुवग संख्या 16 है. बताओ, है या नहीं? पूर्णुवग संख्या का मतलब है, जिसका अगर आप अंडरूट निकालो, तो निकल जाए. क्या ये संख्या हैं जो आपने बताई हैं क्या इन दोनों संख्याओं के बीच में आती है नहीं आती है न इन दों संख्याओं के बीच में कौन संख्या आती है 16 कौन से आती है 16 क्या एक पूर्णवर्ट संख्या है 340 के बीच में इतना समय लगेगा पिल्कुल 36 और इसके बीच में 49 तो पिछह रह जाएगी क्यों सावन के स्वार कितनी होता है 49 और 8 का स्वार कितना होता है 64 इनमर्द कोई है गी नहीं तो 0 तो इनके बीच में एक पूर्वेक्शन क्या है 16 इसके बीच में एक पूर्वेक्शन है 36 इसके बीच में कोई पूर्वेक्शन है यह नहीं है उम्मीद करता हूं यह बात समझ में आ गई हो कि आपको यहां पर बोलो कि अबूचयर ली कोशन क्या बोले तभी स्वार रूट नहीं बताना है इसमें वो संख्या बतानी है जो पूर्वेक्शन क्या जरा में एक बार फिर से आपको इवार रिमाइंड जराएता हूं एक के स्क्वायर करूँ एक दो के स्क्वायर तीन के स्क्वायर चार के स्क्वायर पांच के स्क्वायर छे के स्क्वायर साथ के स्क्वायर आट के स्क्वायर नो के स्क्वायर और दस के स्क्वायर तो ये एक से लेके सौ के बीच में कितनी पूर्णवर्ग संख्या हैं? एक से सौ के बीच पूर्णवर्ग संख्या है, बीच पूर्णवर्ग संख्या है, पूर्णवर्ग संख्या है. जो परफेक्ट स्क्राइब नमबर से कितने हैं यह पूर्वरक संग यह नहीं पूर्वरक संग है नहीं एक है चार नौ सोला पच्चेस च्छतिस औरंचास चौसट इक्यासी सो तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस कि एक से लिके सो के बीच में कितनी पूर्वरक संख्याइं हैसे सो के बीच नो पूर्वरक संख्याएं Knowledge लेकिन एक से लिएक सो तक दस पूर्वरक संख्याएं होती है आप समझ में आ गई अब के लिए रोगई आ serd पूर्डवर्वक्सथा यह नहीं कहलाती है जो क्यलाएंगी वह कौन सी कहलाएंगी एग चार नौन सोला पच्छाथिस थीस प्रच्छ चोंसर टीकासी ऑंडरेश्टूब गजो पफेक्ट इसको आइर नमबर्व हैं वह यह अप बता रहे हैं किसका यह इसकी बीच में आता ह आपने क्या एक करा कर निकल जाएंगे लेकिन क्या यह सारे नंबर्स दस से 20 की बीच में आतें नहीं आतें इसलिए इनके बीच में इस सित नए होंगे जो इनके बीच में पूर्णवर्ण संखाय है पर्फेक्ट इसम्रम रेकिना है इसका उम्मीद करता हूं यह बाते समझ में चलते हैं नेक्स्ट कोश्चन की तरफ तो इस सारी संख्याओं में से कोंसी संख्या अंक एक पर समाप्त होगी तो इस कोश्चन का आंसर देने से पहले मैं चाहूंगा कि कुछ पॉइंट्स आप सीखो और उसके बाद इसके साथ-साथ जितने कोई नंबर से उन सब के बारे हैं बता फाउजरा देखें कैसे फिर से चलते हैं एक का स्कार कितना होता है एक या जीरो एक ठीक है और नाइन का स्कार कितना होता है दोनों का इका इकांग चार ठीक है अच्छा और इसके बाद तीन का स्कार कितना है नाइन ओके फिर फोर का स्कार सिक्स्टीन और सिक्स का स्कार इसक्वाइर तो एक से लेके दस तक में और दस का स्कार डबल एक से लेके नौ तक की संजाओं में पहले हम देखते है क्या कि कि अगर किसी भी एक आई का अंग एक कब होगा जब उसकी यूनिट डिजिट का इस्पायर या तो यूनिट डिजिट पर एक हो या मतलब एका एका का ऑन उछींए एक होगा हम Spirit क्या होगा आप मैं इसकाило करेंगे तभी सब्सक्टाइर करें तो इसे संध्याए act पर समद्धructive तो देखो तो यह वाली डीजि़ भी किस पर्सम आपत होगी? एक पर्षेश्ण समापत होगे अच्छा बर इसके रावर कोई संझ्या है? नहीं, तो आप इसका बता सकते हो अगर इस पूरी संझ्या के स्क्वायर निकाला जाए तो इसका एका एकांग क्या होगा? जो स्क्वाइर वाली संग्या होगी किस पर समाप्त होगी चार पर समाप्त होगी किस पर समाप्त होगी चार पर अच्छा और ये किस पर समाप्त होगी नाइन पर तिस आवन का स्क्वाइर 49 तो नाइन पर समाप्त होगी और ये किस पर समाप्त होगी यह भी नाइन पर समाप्द होगी उम्मीद करता हूँ यह कॉंसेप्ट आपको समझ में आ गया होगा ठीक है चलते हैं नेक्स्ट की तरफ तो निमलिखित में से कौन से संख्याओं के इकाई इस्थान पर 6 अंक होगा तो इसके लिए संख्याओं के इस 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 संख्याओं के ठीके इसका स्कॉार करेंगे तो इका इकांग छे इसका स्कॉार करेंगे तो इका इकांग छे इसका स्कॉार करेंगे इका इकांग छे लेकिन इसका स्कॉार करेंगे इका इकांग क्या आएगा बता हो जरा क्या आएगा वन एक आएक अंग एक होगा बात समझ में आ गई उम्मीद करता हूं इन सारी चीज़ों में आप एक और नया कोंसर्प्ट दीगे तो हम एक बात नहां कह सकते हैं क्या कह सकते हैं यदि एक संख्या संख्या के इकाई के स्थान पर के पिकाई के स्थान पर एक सुरी एक नहीं चार यह चार यह चार यह चार यह आता है तब इसकी तब इसकी वर्ग संख्या वर्ग संख्या के अंत में कितना आएगा छे आता है तो अब आप इसके लिए इस लेंग्विज को इस लाइन को आप अपने इस पर यूज कर सकते हैं अगर मान लो यहां पर नौ की जैसे पीछले वाले कुश्चन में करा कि किसके संख्या के अंत उस पर नौ आएगा तो आप में चार यह चार यह क्या लिख सकते हैं एक यह नौ इक आता है एक आता है चार यह च्छे हो तब उसकी आईग्विज करने पर शे आएगा तो उम मैं करवा हुआ कुछ आपको करने हैं कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है जिसको ना समझ में आए वो पूछ लेगा फिर उसे बता देंगे उसके लिए अलग से वीडियो तो यार्ग कर दी जाएगा इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता देता हूँ कुश्चन है नेक्ष्ट निमलिकित संख्याओं के वर्ग करने पर इनके इकाई स्थान पर क्या होगा उमीद करता हूँ अब तक जो आप लोग बच्चों को पढ़ाया गया आप सभी को समझाया है उसके बेस पर आप इनके आंसर देर पाओगे तो फटावट बता है इसक सिर्फ एकाई का स्काई करना है और मालूमें चार का स्क्वार कितना होता है 16 इस तीन होता है आप जीमघल को आप लोग को समझ में एलगा होगा सिर्फ मैं यह लिखने वाला इंवर ऐगा इसमें कितना आएगा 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 और काफी अच्छे से आपको समझ में भी आएगा